नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MCQ IQ में। हम 500 क्वेश्चन कर रहे थे हिस्ट्री ऑफ रेलवे के, जो डीएफसी एग्जाम है उसमें आते हैं इससे क्वेश्चन। ये Part 8 थे, तो चलिए शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, कोयले की राख या सीडर का उपयोग रेलवे के लिए निर्माण के प्रारंभिक चरणों में किया जाता था। कोल एश और cedar is used initial stage of new construction of railway for. जो कोयले की राख होती है और सीडर होती है रेलवे में किस लिए यूज होता है? वो वुडन स्लीपर बनाने के लिए कोल एश यूज होता है। इसका करेक्ट आंसर है वुडन स्लीपर। कोल एश और सीडर हम यूज क्यों करते हैं? क्योंकि जो prevent the wooden sleeper from terminate and fungus, जिससे वुडन जो स्लीपर है ना उसमें फंगस न लगे और वो खराब ना हो, इसलिए हम जो कोल एश और सीडर यूज करते हैं रेलवे कोच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, rail section first design on railway India was. भारतीय रेल में सबसे पहले रेल अनुभाग को डिजाइन किया जाता था। जो रेल सेक्शन बनते थे सबसे पहले जब इंडियन रेलवे स्टार्ट हुई थी तो वो कैसे होते थे? डबल हेडेड होते थे। जो रेल सेक्शन चल रहा है प्रेजेंट की बात करते हैं अभी, जो रेल सेक्शन यूज करती है इंडियन रेलवे वो कैसे? फ्लटेड फुटेड टाइप, ठीक है, याद रखना flatted footed type rail section use होती है इंडिया में, और पहले double headed rail section use होते थे। अभी जो यूज होते हैं रेल सेक्शन वो होते हैं फ्लटेड या फ्लैट फुटेड रेल। ये फ्लैट फुटेड रेल सेक्शन है। ये देखिए आप कितने रेल सेक्शन होते हैं हमारे। तीन टाइप के रेल सेक्शन होते हैं, जिस एक पहला होता है डबल हेडेड रेल सेक्शन, दूसरा होता है बुल हेडेड रेल सेक्शन, तीसरा होता है फ्लैट फुटेड रेल सेक्शन। जो डबल हेडेड रेल सेक्शन होता था ना उसके भी तीन पार्ट हैं, अपर टेबल, वेब और लोअर टेबल। ये नाम याद, याद मत रखो, सिर्फ आप याद रख लो। पहला होता है डबल हेडेड, दूसरा बुल हेडेड, तीसरा flat flat footed rail section. तो डबल हेडेड रेल सेक्शन कब यूज होता था? अर्लियर स्टेज में डेवलपमेंट होता था ना रेलवे में, उसमें डबल हेडेड रेल सेक्शन लगते थे। अब प्रेजेंट में बहुत कम यूज होते हैं। अभी कौन सा यूज होते हैं? अभी यूज होते हैं flat flat footed rail section. 90% railway track है वर्ल्ड में, उन सब में flat footed railway section use होते हैं और इंडिया में कॉमनली यही यूज होते हैं, ठीक है, याद रखना, इसका नाम मत भूलना। बुल हेडेड रेलवे सेक्शन कब कहां पर यूज होते हैं? ये स्पेशली जो क्रॉसिंग वगैरह होते हैं ना और पॉइंट डालते हैं हम रेलवे ट्रैक में, उसमें यूज होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, wooden sleeper used on girders of bridge are generally made of. पुलों के गड्ढरों पर उपयोग किए जाने वाले लकड़ी के स्लीपर सामान्यतः बने होते हैं। जो पुलों, जो पुल बनते हैं ना रेलवे के, उसमें जो गर्डर लगे होते हैं वो उसमें वुडन स्लीपर होते हैं, तो वो काय के बनते हैं ये पूछा है। तो वुडन, वुडन स्लीपर टीक के बनते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। टीक को हिंदी में क्या बोलते हैं हम? सागौन। सागौन के बनते हैं वो स्लीपर, ठीक है, टीक को सागौन बोलते हैं। और सबसे ज्यादा सागौन कौन सी स्टेट में मिलता है? मध्य प्रदेश में मिलता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा सागौन इंडिया में मध्य प्रदेश में मिलता है। जो टीक का पेड़ होता है, सागौन का पेड़, वो कौन से फॉरेस्ट में मिलता है? Tropical most for delicious forest होते हैं ना, उसमें सबसे ज्यादा सागौन मिलता है और मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा मिलता है इंडिया में। ये ड्यूरेबल होते हैं इसलिए यूज होते हैं, ड्यूरेबल होते हैं और फायर रेजिस्टेंस होते हैं। फायर रेजिस्टेंट होता है इसमें, बहुत जल्दी आग नहीं पकड़ते, ठीक है, इसलिए बहुत यूज होता है इंडियन कोचेस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वेल्डेड रेल जोड़ में आमतौर पर होता है। A welded rail joint is generally, जो दो पटरी के बीच में हम जॉइंट लगाते हैं ना उसकी बात कर रहा है, तो वो कैसा होता है? जो जॉइंट होता है वो सस्पेंडेड होता है। ये दो जो पटरी होती है ना उसको हम रेल बोलते हैं, उसके बीच में जोड़ने के लिए जॉइंट होता है ना, वेल्डेड, वेल्डिंग करते हैं उसमें, उसकी बात कर रहा है, तो वो सस्पेंडेड होता है। इसमें क्या होता है, the weld rail joint is generally suspended, ठीक है, याद रखना है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, minimum packing space provide between two sleeper, दो स्लीपर के बीच में न्यूनतम पैकिंग स्थान प्रदान किया जाता है, कितना डिस्टेंस रखते हैं दो स्लीपर के बीच में हम, तो इसका करेक्ट आंसर है 30 से 35 सेंटीमीटर का डिस्टेंस रखते हैं। या तो सेंटीमीटर में पूछेगा 30 से 35 सेंटीमीटर, अगर मीटर में पूछेगा, एमएम में पूछेगा तो 300 से 350 एमएम, ठीक है, दोनों ऑप्शन याद रखिए आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a separate rail budget which is different from the general budget was first introduced in 1924 on the basis of recommendation of the 10th member committee. एक अलग रेलवे बजट जो आम बजट से अलग है, पहली बार 1924 में 10 सदस्यों की सिफारिश के आधार पर पेश किया गया था, कौन सी कमेटी द्वारा? तो इसका करेक्ट आंसर है एकवत कमेटी ने बोला था कि हमें जो जनरल बजट है, जनरल बजट और रेलवे बजट को अलग कर देना चाहिए। तो 1924 में हमने जनरल बजट और रेलवे बजट को अलग कर दिया था। जो एकवत कमेटी आई थी ना, उसमें 10 मेंबर थे। 10 मेंबर के नाम जरूरी नहीं है आप याद रखिए, मगर उसमें से 3 मेंबर वो इंडियन मेंबर थे, 3 इंडियन थे उसमें 10 में से, तो 3 के नाम तो भूलना ही नहीं है। पहले थे वी एस श्री-, श्रीनिवास शास्त्री, दूसरे पुरुषोत्तम दास ठाकुर दास और तीसरे थे राजेंद्र नाथ मुखर्जी। ये 3 इंडियन मेंबर थे एकवत कमेटी में, इनके नाम बिल्कुल मत भूलना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो एकवत कमेटी थी ना, एकवत कमेटी ने 1921 में बोला था कि हमें जनरल बजट और रेलवे बजट को दोनों को अलग कर देना चाहिए, तो 1924 में अलग कर दिया था। अगर क्वेश्चन आता है जनरल बजट और रेलवे बजट को मर्ज कब कर दिया था, तो 2016 में मर्ज कर दिया था, ठीक है, याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी आता है कि लास्ट रेलवे बजट कौन से रेलवे मिनिस्टर ने दिया था, तो 25 फरवरी 2016 में लास्ट रेलवे बजट दिया था सुरेश प्रभु, उस टाइम रेलवे मिनिस्टर थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in CI compression ignition engine और diesel engine ignition take place due to, CI engine या डीजल इंजन में इग्निशन डैश के कारण होता है, तो इसका करेक्ट आंसर है high temperature of compression gas की वजह से इग्निशन होता है, उसकी वजह से डीजल इंजन या कंप्रेशन इग्निशन इंजन चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the shuttle train service between Lahore and dash railway station resume its operation on 15 December after the gap of 22 year. Lahore और डैश रेलवे स्टेशन के बीच शटल ट्रेन सेवा 22 साल के अंतराल के बाद 15 दिसंबर को फिर से शुरू हुई। तो लाहौर से ये ट्रेन कहां तक चलती है, जो 22 साल बाद चालू हुई है, तो लाहौर से वाघा बॉर्डर तक चलती थी ये ट्रेन, अभी तो बंद हो गई है। पुराना क्वेश्चन आया हुआ क्वेश्चन है एग्जाम में, इसलिए बता दिया। तो लाहौर से वाघा बॉर्डर का स्टेशन था, पन-, 22 साल बाद हमने फिर से स्टार्ट करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following Indian first green railway corridor, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला हरित रेलवे गलियारा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर है मन मदुरई टू रामेश्वरम। ये दोनों तमिलनाडु में स्टेशन पड़ते हैं और इस स्टेशन के बीच फर्स्ट ग्रीन रेलवे कॉरिडोर बनाया गया था। तो नेशन का फर्स्ट ग्रीन कॉरिडोर बनाया था 114 किलोमीटर का, जो रामेश्वरम रा, रामेश्वरम से मन मदुरई स्टेज में है, जो कि दोनों तमिलनाडु में। इस इसके बीच में क्या हुआ था, ये ग्रीन कॉरिडोर क्या होता है? ग्रीन कॉरिडोर होता है जिसमें जीरो टॉयलेट डिस्चार्ज हो। रेलवे ट्रैक में क्या होता है, अभी टॉयलेट यूज करते हैं तो पूरी ट्रैक में गिरती है, वो ट्रैक में डिस्चार्ज होता है, अभी हम टॉयलेट यूज करते हैं। मगर जो इस कॉरिडोर बनाया था रामेश्वरम से मन मदुरई के बीच में, इस इस कॉरिडोर में, इस पूरे ट्रैक में जीरो टॉयलेट डिस्चार्ज होगा, उसमें डिस्चार्ज नहीं कर पाएंगे आप, मतलब नीचे नहीं गिरेगी टॉयलेट वगैरह जो भी वेस्टेज वेस्ट है रेलवे ट्रैक में, ठीक है, इसलिए बोलते हैं फर्स्ट ग्रीन कॉरिडोर। तो कंट्री का फर्स्ट ग्रीन कॉरिडोर रामेश्वरम से मन मदुरई के बीच में स्टार्ट हुआ था, ठीक है। कब हुआ था? 24 जुलाई 2016 में। ये दोनों तमिलनाडु में पड़ते हैं। 114 किलोमीटर का रूट है ये, बायो टॉयलेट बोलते हैं इसको हम। इंपॉर्टेंट रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, as per the recent survey conduct by Quality Council of India, which railway station have been named as cleanest and in dirtiest railway station in India? Quality Council of India द्वारा हाल ही में किया गया सर्वेक्षण के अनुसार किन रेलवे स्टेशन को भारतीय रेलवे सबसे स्वच्छ और गंदे रेलवे स्टेशन के रूप में नामित किया गया है? तो ये 2018 में रिपोर्ट आई थी, अभी उसके बाद रिपोर्ट नहीं आई है, तो उस क्वेश्चन आया हुआ है इसलिए बता दिया मैंने। इसका करेक्ट आंसर है विशाखापट्टनम एंड दरभंगा। दरभंगा जो रेलवे स्टेशन है वो कहाँ पर है? वो बिहार में है, और विशाखापट्टनम रेलवे स्टेशन आंध्र प्रदेश में। तो 75 बिजिएस्ट रेलवे स्टेशन इंडिया में, जिसमें विशाखापट्टनम जो है ना वो मोस्ट क्लीनेस्ट रेलवे स्टेशन था इंडिया का, 2018 की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। उसके बाद सिकंदराबाद आता रहा जो कि तेलंगाना में। अगर सबसे गंदे रेलवे स्टेशन की बात करते हैं, डर्टीएस्ट रेलवे स्टेशन कौन सा था, तो बिहार का दरभंगा रेलवे स्टेशन था, वो सबसे गंदा रेलवे स्टेशन या डर्टीएस्ट रेलवे स्टेशन था इंडिया का। और जो न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन था उसकी रैंक थी 39। ये Part 8 था जो हमारी डीएफसी सीरीज चल रही है, जिसमें हम रेलवे की हिस्ट्री करा रहा हूँ, मैं आपको 500 क्वेश्चन कराऊंगा उसका। अगर आपने प्रीवियस ईयर कोई लेक्चर नहीं देखे मेरे, जरूर देखिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें चैनल को। कमेंट सेक्शन में बताएं कमेंट करके कि आपको वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching MCQ IQ। मेरी स्टैटिक जीके की सीरीज चल रही है, जरूर देखिए आप, बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज है।